Hello everyone, welcome to Objectiveadda. तो आज हम आपके लिए फिर से लेके आ गए हैं Airforcce Group C की जो जीके की 1000 क्वेश्चन की सीरीज चल रही है। वैसे हम 1000 क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं। 1000 क्वेश्चन जो आपके 10 वीडियो हुए थे तब तक हो गए थे, लेकिन फिर भी सभी के कमेंट आ रहे हैं कि सर आपके इसका नेक्स्ट पार्ट लेके आए, नेक्स्ट पार्ट लेके आए। क्योंकि कमेंट करने के पीछे सिर्फ एक ही वजह है सभी स्टूडेंट की कि इसमें से जो आपके जो अभी Airforce Group C के एग्जाम चल रहे हैं वहाँ पर सेवेंटी से लेकर एट्टी परसेंट तक के जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो इसी सीरीज में से पूछे जा रहे हैं। तो आज जो ये पार्ट होने वाला है वो चौदह नंबर का पार्ट होने वाला है। इससे पहले इस सीरीज के तेरह पार्ट आ चुके हैं। तो अगर आप Airforce Group C की जीके को कंप्लीट करना चाहते हैं तो इसके तेरह पार्ट भी कंप्लीट जरूर देख के जाना। इसके अलावा आप और भी सारे टॉपिक कवर करना चाहते हैं जीके के तो Airforce Group C की हमने प्लेलिस्ट अलग से बनाए रखी है, आप वहां जाके भी इसके सारे के सारे पार्ट वहां देख सकते हो। साथ में जो करंट अफेयर के वीडियो वो भी अपलोड कर रखे हैं, तो वो भी आप जरूर देख के जाना। एग्जाम देने से पहले वो आपको जरूर देखना चाहिए, तो वो आपकी वहाँ पर बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। क्योंकि अभी तक जितने भी एग्जाम हुए उनमें एक चीज़ देखी गई, लास्ट के तीन महीने से लेकर चार महीने तक का करंट अफेयर आपसे पूछा जाता है। और उसके अलावा एक हमने एयरपोर्ट्स के लिए अलग से पन-, दस से पंद्रह क्वेश्चन अपलोड किए थे, वो तो आप हंड्रेड परसेंट देख के चले जाना, वो हम गारंटी दे सकते हैं आपको। उसमें पंद्रह क्वेश्चन के आसपास है, तो दो से लेकर तीन क्वेश्चन आपको हर एक एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं। अभी जितने भी एग्जाम हुए हर एक एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन मिल रहे हैं, तो आप वो वीडियो भी जरूर देख के जाना। अब इस सीरीज के बारे में अगर आपको पता नहीं है, पहली बार आप आए, आए हो तो चैनल को तो सब्सक्राइब करना ही है। उसके अलावा हम आपको बता दें कि इस सीरीज के अंदर हम हैंड रिटन नोट से कर रहे हैं, जहाँ पे राइटिंग इतनी अच्छी नहीं है लेकिन कंटेंट है वो बहुत ही अच्छा है। हम उसको टाइप इसलिए नहीं कर पाए थे, जिसने भी वो कंटेंट बनाया था उसकी वजह से उनका भी सिलेक्शन हो गया था उस कंटेंट की वजह से, और वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट है, तो उत-, उसको उतना टाइप नहीं किया जा सकता। अगर टाइप करेंगे तो आपको आधा ही कंटेंट अवेलेबल हो पाएगा, इसलिए हमने उसको उसी फॉर्मेट में रख दिया। थोड़ी सी हैंड रिटन राइटिंग अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी आप समझने की कोशिश करना, आपको आराम से समझ में आ जाएगा। अब अगर आपने लास्ट वीडियो देखा है तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमने वीजीए तक कर लिया था, जो वीडियोग्राफिक एरे यहाँ तक अपन ने कर लिया था। आज जो अपन देखने वाले हैं वो है नेक्स्ट क्वेश्चन, और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ओसीआर से रिलेटेड। ओसीआर की फुल फॉर्म क्या होती है? ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। ऐसे ही ओएमआर की भी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है आपसे, वो होती है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन। और अगर एमआईसीआर की फुल फॉर्म आपसे पूछी जाए तो मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन जो फुल फॉर्म होती है वो किसकी होती है? एमआईसीआर की फुल फॉर्म होती है। यहाँ पे आप ये जरूर याद रखना कि ये एमआईसीआर की फुल फॉर्म अक्सर एग्जाम में पूछी जा सकती है। एक यहाँ पे लिखी हुई नहीं है, एक क्यूआर जो कोड होते हैं वो भी फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो ये जरूर याद रखना। क्यूआर की जो फुल फॉर्म होती है होती है क्विक रिस्पॉन्स। तो अब जो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भारतीय मूल की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो मोस्टली सभी को पता होगा कौन थी, कल्पना चावला थी। अब जो अपना अगला जो क्वेश्चन है वो है स्वर्ण मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो स्वर्ण मंदिर है वो अमृतसर के अंदर स्थित है। कब से कब बनाया गया था? पंद्रह सौ पिचासी लेकर सोलह सौ चार के बीच में बना था। स्वर्ण मंदिर से लेकर चार पांच क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो क्या क्या है वो भी चलो देख लेते हैं। यह है कि स्वर्ण मंदिर की जो नींव कब किसने रखी थी? तो चौथे गुरु रामदास जी ने रखी थी। चौथे गुरु किसके? सिखों के जो चौथे गुरु थे रामदास जी, उन्होंने स्वर्ण मंदिर की नींव रखी थी। कंप्लीट किसने किया था? पांचवें गुरु अर्जुन देव ने स्वर्ण मंदिर को कंप्लीट किया था। और स्वर्ण मंदिर का दूसरा नाम क्या है? तो हरमिंदर साहिब है, वो स्वर्ण मंदिर का दूसरा नाम है।
अब एक चीज़ और याद रखना आपको, अफगानों ने नष्ट कर दिया था, तब जब अफगानों ने नष्ट कर दिया था उसके बाद में राजा जो रणजीत सिंह थे उन्होंने वापस बन, बनाकर सोना लगवाया था। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, जो स्वर्ण मंदिर है उस पर सोना किसने लगवाया था, तो आपको पता होना चाहिए राजा रणजीत सिंह ने लगवाया था सोना। अगला जो अपना क्वेश्चन है वो रॉकेट अंगारा, वो किस कहाँ का है, तो रूस का है रॉकेट अंगारा, ये ज़रूर पता होना चाहिए। ये पूछा क्यों जाएगा आपसे, ये इसलिए पूछा जाएगा क्योंकि इको फ्रेंडली था। अगला जो अपना क्वेश्चन है वो है पूना पैक्ट किस किस के बीच में हुआ था, भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के बीच में हुआ था। कहाँ पे हुआ था, यरवदा जेल के अंदर हुआ था। कब हुआ था, 24 सितंबर 1932 को हुआ था, ये जरूर पता होना चाहिए। और क्यों हुआ था, तो दलितों के लिए सीटों के लिए प्राप्त हुआ था। अब अगला जो अपना क्वेश्चन है वो है, अगर अपन ने यहाँ पे देखो पूना पैक्ट देखा था तो इसके साथ में एक क्वेश्चन जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है आपको अर्थ समिट आपको पता होनी चाहिए। तो अर्थ समिट कहाँ पे हुआ था, तो रियो के अंदर हुआ था अर्थ समिट। और कब से लेके कब उसे कब तक हुआ था, 3 से लेके 14 जून उन्नीस सौ बानवे के अंदर हुआ था अर्थ समिट रियो के अंदर। कितने देशों ने भाग लिया था, एक सौ बहत्तर देशों ने भाग लिया था, ये जरूर याद रखना है। इसके बाद में जो अपना है जो अगला अर्थ समिट कहाँ पे हुआ था, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका के अंदर हुआ था। कब हुआ था, 2002 के अंदर हुआ था। अगला जो अपना क्वेश्चन बनता है वो है ए आई ई ए, ये जरूर याद रखना है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, international atomic energy agency full form होती है। और इसके हेडक्वार्टर की अगर बात करें कहाँ पे, तो वियना ऑस्ट्रेलिया के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। अगला जो अपना क्वेश्चन है शिमला समझौता किस किस के बीच में हुआ था, इंदिरा गांधी और जुलिफ-, जुल्फिकार अली, अली भुट्टो के बीच में हुआ था। कब हुआ था, 2 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। और उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के युद्ध के बाद में हुआ था शिमला समझौता। अगला जो अपना क्वेश्चन है गल्फ ऑफ थाईलैंड में चक्रवात आया 2019 के अंदर, उसका अगर नाम पूछे आपको तो आपको याद रखना है क्या नाम है, पाबुक नाम है। अगला जो अपना क्वेश्चन है कल्पक्कम परमाणु केंद्र कहाँ पे है, तमिलनाडु के अंदर है और इसको कामिनी भी कहते हैं, ये जरूर याद रखना है। ये जितने भी परमाणु केंद्र है वो अपन ने वैसे एक पहले वीडियो में देख लिया तो यहाँ पे नहीं डिस्कस करेंगे, बाकी आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। तानसेन है उनका संबंध किससे है, तो ध्रुपद से है। और तानसेन के बचपन का नाम क्या था, तो रामतनु नाम था। और तानसेन का मकबरा कहाँ पे बना हुआ है, ग्वालियर के अंदर तानसेन का मकबरा बना हुआ है। अब अगला जो अपना क्वेश्चन है वो है सप्रू कमेटी किसके मतलब किन के विवाद को सुलझाने के लिए अगर बनाई गई थी ये आपसे पूछे तो गांधी और जिन्ना के मध्य जो विवाद हुआ था उनको सुलझाने के लिए कौन सी कमेटी बनाई गई थी, तो सप्रू कमेटी बनाई गई थी। अगला जो क्वेश्चन है वो है टेमिस्लाव के राजा का गेट ऑर्डर पुरस्कार 2019 में किसको मिला, रामनाथ कोविंद को मिला। वैसे अगर आप ये चाहो तो ये क्वेश्चन छोड़ भी सकते हो क्योंकि 2019 का क्वेश्चन है ये। अभी आपके जो क्वेश्चन आएंगे वो 2020 और 21 के या फिर स्टैटिक जीके के क्वेश्चन है वो रिपीट हो सकते हैं।
अगला जो अपना क्वेश्चन है बुक का, चंद्रकांता बुक है वो उसके राइटर कौन है? तो देवी देवकी नंदन खत्री है चंद्रकांता बुक की राइटर। अगला जो अपना क्वेश्चन है, नौ भाषाओं की कॉमन लिपि कौन सी है? तो भारतीय लिपि जो है वो नौ भाषाओं की कॉमन लिपि है। ऐसे अगर आपसे पूछे सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो अब आया है, वो है नीति आयोग से रिलेटेड। अगर आपसे पूछे कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी, एक जनवरी 2015 को स्थापना हुई थी। फर्स्ट अध्यक्ष कौन थे नीति आयोग के? तो नरेंद्र मोदी थे फर्स्ट अध्यक्ष। और फर्स्ट उपाध्यक्ष अगर पूछे कौन थे, तो अरविंद पगाड़िया थे नीति आयोग के फर्स्ट उपाध्यक्ष। यहाँ पे ध्यान रखना है, वर्तमान के उपाध्यक्ष आपसे नहीं पूछा है, यहाँ पे पूछा है फर्स्ट उपाध्यक्ष, तो अरविंद पगाड़िया है। और इसके अलावा जो नीति आयोग का पहले क्या नाम था, तो योजना आयोग नीति आयोग का पहले नाम था। और योजना आयोग की अगर स्थापना पूछे आपसे तो पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी। और यहाँ पे फर्स्ट उपाध्यक्ष है। और अगर आपसे पूछे वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है, तो राजीव कुमार है। और इसके साथ में यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। और वर्तमान में नीति आयोग के अगर सीईओ पूछे आपसे तो वो कौन है, अमिताभ कांत है। अगला जो अपना क्वेश्चन है वो है the limit of growth report कौन पर कब प्रस्तुत की गई थी? उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर क्लब ऑफ क्लब ऑफ रोम के द्वारा की गई थी पृथ्वी के संसाधनों के बारे में। अब जो अपना अगला जो क्वेश्चन आया है वो क्वेश्चन है जो पंचवर्षीय योजना है वो किस मॉडल पे है। जो स्टार्टिंग की दो तीन पंचवर्षीय योजना है उनके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए वो किस किस मॉडल पे है। जैसे कि फर्स्ट पंचवर्षीय योजना थी वो किस मॉडल पे थी, तो हेराड डोमर मॉडल पे थी। सेकंड पंचवर्षीय योजना किस पे थी, पीसी महालनोबिस पे। देखो अगर सारी आपको याद हो या नहीं हो, स्टार्टिंग की तीन तो आप जरूर याद कर लेना, ये तो अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। तीसरी किस पे थी, गाडगिल योजना पे थी। इन तीनों को तो आप जरूर याद कर लेना। तीसरी और चौथी के बीच में अवकाश था, वो कब से लेके कब तक था, सोलह उन्नीस सौ छियासठ से लेके उन्नीस सौ उनसत्तर के बीच में था। और ये अवकाश होने की वजह क्या थी, तो भारत और पाकिस्तान के मध्य इस टाइम युद्ध हुआ था, तो इसलिए यहाँ पे तीसरी और चौथी पंचवर्षीय योजना के बीच में अवकाश आ गया था। अगला जो अपना क्वेश्चन है वो है इंदिरा गांधी द्वारा गरीबी हटाओ का नारा कौन सी योजना के अंदर दिया गया था, पांचवी योजना के अंदर दिया गया था। और जो है फैमिली प्लानिंग और नाबार्ड की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयासी के अंदर, ये कब हुई थी, तो छठवीं पंचवर्षीय योजना के अंदर हुई थी। वैसे ये क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि नाबार्ड की योजना जो स्थापना हुई थी वो किस पंचवर्षीय योजना के बीच में हुई थी, तो छठवीं पंचवर्षीय योजना के टाइम हुई थी। अगला जो अपना क्वेश्चन है वो है साइंस का क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण से मिट्टी की उर्वरता बढ़ती है, तो ये लेग्यूम फली के द्वारा बढ़ती है। अगला जो क्वेश्चन है, वारली चित्रकला कहाँ की है, तो महाराष्ट्र की है। न्यूयॉर्क के मेडिसन स्क्वायर गार्डन में कुश्ती में भाग लेने वाले कौन थे, तो ये जरूर आपको पता होना चाहिए भारत के कौन थे, बजरंग पूनिया थे। अब जो अपने हैं वो है साइंस से रिलेटेड। देखो यहाँ पे अगर आप इसको पॉज करके भी देख सकते हो, अपन इसमें जो अभी पढ़ने वाले हैं वो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो वो पढ़ लेंगे, बाकी अगर आप सारे देखना चाहते हो तो आप इसको पॉज करके भी देख लेना। कहाँ सा जो ब्रॉन्ज बनाया जाता है वो किस किस से मिलकर बनता है, तांबा और टिन से मिलकर बनता है। परसेंटेज आप ये अगर याद रखना चाहो तो ये रख सकते हो, बाकी वैसे ज़्यादा पूछे नहीं जाते हैं। और इसके अलावा पीतल किससे बनता है, तांबा और जस्ता से बनता है। वैसे इसकी तो सभी को ट्रिक भी पता होगी कि पिताजी बनती है, जैसे कि पी, पी से पीतल का पीतल बन गया, ता से तांबा बन गया और जैसे जस्ता बन गया।
अब जो है गन मेटल किससे मिलकर बनता है? तांबा, जस्ता और टिन से बनता है। अगला जो अपना है सोल्डर किससे बनता है? टिन और लेड से मिलकर बनता है सोल्डर। ऐसे ही अगर अपन बात करें इसके अलावा जो आगे जो इंपॉर्टेंट है वो है एक तो आपके स्टील, तो लोहा और कार्बन से बनता है। उसके ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है फ्यूज तार और नाइक्रोम। फ्यूज तार बनता है सीसा और टिन से, नाइक्रोम बनता है लोहा, निकिल और क्रोमियम में। सबसे ज़्यादा अगर आप याद रखना चाहो तो नाइक्रोम को जरूर याद रख लेना, लोहा, निकिल और क्रोमियम से मिलकर बनता है नाइक्रोम। अगला जो अपना क्वेश्चन है वो है स्वाद कलिकाएं कहाँ पे पाई जाती है? तो जीभ के अंदर पाई जाती है। सबसे ज़्यादा ज़मीनी पानी का उपयोग कौन सा राज्य करता है? हरियाणा राज्य करता है। और सबसे कम कौन करता है? तो हिमाचल प्रदेश करता है। अगला जो अपना क्वेश्चन है, जापान में मिनीमाता आपदा आई थी। जैसे कि जो मिनीमाता, सीधा सा आप जापान अगर यहाँ पे छोड़ो तो भी ये पूछे कि मिनीमाता रोग है वो किसकी वजह से होता है? तो पारा और मरकरी, ये जैसे पारा या मरकरी के वजह से होता है। अगला जो अपना क्वेश्चन है वो 1960 का सिंधु जल समझौता हुआ था, वो कहाँ पे हुआ था? तो कराची के अंदर हुआ था। कब हुआ था? 19 सितंबर 1960 को हुआ था। और उस टाइम किस किस के बीच में हुआ था? जवाहरलाल नेहरू और अयूब खान के बीच में हुआ था। तो जवाहरलाल नेहरू को कौन कौन सी नदियाँ मिली थी? रावी, व्यास, सतलज मिली थी। अयूब खान को कौन कौन सी मिली थी? सिंधु, चिनाब और झेलम मिली थी। अगला जो क्वेश्चन है अपना वो है 2018 के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? गुड़गांव है। ये वैसे ये 2018 का, आप इसको छोड़ दीजिए। और उपग्रह रोधी मिसाइल में भारत का कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है, ये जरूर पता होना चाहिए आपको। इसके बाद जो अपना अगला जो क्वेश्चन है वो है कि 2019 के अंदर लंदन यूके के जो मिस वर्ल्ड बनी थी वो कौन थी? टोनी एन सिंह थी। तो अब जो अपना वीडियो है 10 मिनट के आसपास हो गया है। आगे के जो अपन पार्ट जो क्वेश्चन है वो अगले पार्ट में डिस्कस कर लेंगे। आप जरूर कमेंट करके ये बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। आपकी राय देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर आप हमसे और भी कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो और भी कोई क्वेरी हो तो आप हमें Instagram पे भी मैसेज कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।